अगर आप एक म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर हो दोस्तों और म्यूचुअल फंड में invest करते हो, SIP करते हो या फिर lumpsum करते हो, तो आपने एक चीज जरूर सुना होगा कि जब जब market जो है गिरता है, क्रैश आता है market में, तब तब आपको जो है सो एक lumpsum investment करना चाहिए, क्योंकि तब आपको mutual fund का जो यूनिट है वो सेल प्राइस में यानी कि सस्ता दाम में मिल जाता है। ये बिल्कुल नॉर्मल market की तरह ही काम करता है दोस्तों। जैसे व्यापारी जो होते हैं वो नॉर्मल चीजें जब सस्ती होती है तो खरीद लेते हैं और फिर उसे महंगा में बेचते हैं। तो उसी तरह से स्टॉक market में भी, mutual fund में भी जब क्रैश होता है, जब चीजें सस्ती होती है तो आप उसे खरीद के उसका लाभ उठा सकते हो। लेकिन mutual fund के केस में दोस्तों एक दिक्कत है कि हमें लाइव प्राइजेस नहीं पता चलता है। एक दिन बाद हमें पता चलता है कि कल का एनएवी क्या था, क्योंकि एक दिन बाद ही एनएवी अपडेट होता है दोस्तों। और उसके बाद जब हम invest करते हैं तो पता चलता है कि आज जो है वो एनएवी ऊपर चला गया था और हमको फायदा होने के बजाय नुकसान हो गया, क्योंकि हमने महंगे में यूनिट्स को खरीदा दोस्तों। तो ये जानना बहुत जरूरी है कि जिस भी फंड में हम लोग invest कर रहे हैं वो लाइव अभी किस तरह से चल रहा है, ताकि हम लोग जो है एग्जैक्ट समय में सही डिसीजन ले सके। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूं कि किस तरह से जिस भी पर्टिकुलर फंड में, जिस भी पर्टिकुलर फंड के स्कीम में आप invest कर रहे हो उसका market कैसे चेक कर सकते हो कि अभी जो है सो वो नीचे जा रहा है या ऊपर जा रहा है, और एग्जैक्ट उसी दिन आप जो है सो अपना investment करके उसका फायदा उठा सकते हो दोस्तों। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, मैं एक रजिस्टर्ड mutual fund distributor हूं दोस्तों, और मेरा काम है आपको mutual fund के बारे में सही नॉलेज देना दोस्तों। तो बाकी सभी जो है अनरजिस्टर्ड यूट्यूबर्स, इन्फ्लुएंसर्स को छोड़िए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़ जाइए। चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों मैं आपको लेकर आया हूँ अपने mutual fund पोर्टफोलियो के ऊपर। यहाँ पे मैं आपको जो है सो step by step सिखाना चाहता हूँ कि किस तरह से आप बहुत ही आसानी से जो भी पर्टिकुलर mutual fund scheme में आप invest करते हो उसका market आज के डेट में चेक कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे आप मेरा जो है mutual fund investment का स्कीम्स देख सकते हो। खैर ये इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये टोटली डिपेंड करता है आपके जो है पर्सनल investment नीड, मतलब क्यों invest कर रहे हो आप mutual fund में, और जो है रिस्क एपेटाइट के ऊपर दोस्तों कितना रिस्क आप उठा सकते हो। तो ये जो है मैंने पोर्टफोलियो अपने हिसाब से डिज़ाइन किया है अपने लिए। अगर आप भी जो है मेरे थ्रू mutual fund में invest करना चाहते हो दोस्तों तो आप जो है मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि मैं जो है एक AMFI registered mutual fund distributor हूं दोस्तों। मैं आपकी हेल्प करूंगा mutual fund में invest करने के लिए आपके जो है सो रिस्क और investment नीड के हिसाब से। खैर अभी आप जो है सो वीडियो में आगे बढ़ सकते हैं हम लोग। यहाँ पे जो है दोस्तों अगर मैं यहाँ पे एग्जांपल पे लेके चलूँ कि मान लेते हैं कि ये जो क्वांट का मिड कैप फंड है दोस्तों, इसका आज का परफॉर्मेंस हमको देखना है क्योंकि मेरे पास एक lumpsum अमाउंट है और मुझे invest करना है, ठीक है। मान लीजिए पाँच हज़ार एक्स्ट्रा है, दस हज़ार एक्स्ट्रा है, बोनस मिल गया है, ठीक है, तो वो पैसा मुझे invest करना है। तो आज invest करना है इस फंड में सही रहेगा या नहीं, मतलब अगर फंड जो है सो नीचे जा रहा होगा, गिर रहा होगा, तो invest करना सही रहेगा क्योंकि मुझे फोलियोज जो है, mutual fund units जो है सो सस्ते में मिल जाएंगे। आप देखिए इसको चेक करने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है। अगर आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे दिखा रहा है टुडेज एनएवी चेंज, मतलब ये जो है सो इतना मुझे नुकसान हुआ है, लॉस हुआ है, लेकिन ये आज का नुकसान नहीं दिखा रहा है दोस्तों, ये कल का है जो आज अपडेट होके मुझे दिख रहा है। तो आज जो फायदा या नुकसान होगा वो कल दिखेगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे जो है आप मेरा यहाँ पे returns भी देख सकते हो, 39.80% का यहाँ पे returns दिया है जब से मैंने यहाँ पे invest कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब सिंपली मुझे इसका आज का फंड का रिटर्न देखना है ताकि मैं इसमें जो है सो अपना lumpsum investment कर सकूं और कितना अमाउंट करना है मुझे वो भी डिसाइड कर सकूं दोस्तों। तो सिंपली क्या करूंगा मैं, क्वांट मिड कैप फंड जो है इसका जो है नाम को गूगल पे जो है कॉपी करके पेस्ट करूंगा दोस्तों, या लिख लूंगा, ठीक है।
Quant quant mid cap fund का benchmark क्या है?
तो इसका जो benchmark है दोस्तों वो निफ्टी में मिड कैप 150 टोटल रिटर्न इंडेक्स है दोस्तों, निफ्टी मिड कैप 150। अब इस नाम को हम लोग को सिंपली क्या करना है दोस्तों, जाकर ये वाला जो वेबसाइट है टिकर टेप, इस पे हम लोग को पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो निफ्टी, निफ्टी 150 मिड कैप यही है ना दोस्तों। तो हमारा जो benchmark है वो निफ्टी 150 मिड कैप है दोस्तों। तो देखिए निफ्टी मिड कैप 150 ये आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसका जो है मुझे दिखा देगा। तो आज की डेट में अगर आप देखोगे तो ये जो है सो डाउन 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 चल रहा है दोस्तों, मतलब कि डाउन परफॉर्म कर रहा है। तो अभी मेरे लिए एक अच्छा यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है अगर इसमें मैं invest करता हूँ। लेकिन ये कितना अच्छा अपॉर्चुनिटी है दोस्तों वो डिपेंड करेगा कि आज जो है market कितना, इस फंड, ये फंड जो है सो कितना नीचे गया है। अब आप कह रहे होगे यहाँ पे तो मैं इंडेक्स देख रहा हूँ, मतलब यहाँ पे मैं benchmark देख रहा हूँ, ना कि आपका particular फंड देख रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों benchmark के अराउंड ही जो है आप जिस भी mutual fund scheme में invest करते हो हर स्कीम का अपना benchmark होता है और उसी के अराउंड जो है सो आपका फंड भी returns बनाता है। अगर आपका benchmark नीचे जाएगा तो जाहिर सी बात है आपका फंड भी वहाँ पे नीचे परफॉर्म करेगा दोस्तों। आज के डेट में ऊपर जाएगा तो ऊपर जाएगा दोस्तों, थोड़ा बहुत डिफरेंस रहेगा, लेकिन जो कंपनीज होती है दोस्तों वो जो है सो benchmark की ही कंपनीज उठाकर यहाँ पे आपका फंड मैनेजर इन्वेस्ट करता है। तो यहाँ पे एक दिन में देखिए हाँ, पूरा लाइव चल रहा है, यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे जो है परसेंटेज बदलता जा रहा है, देखिए परसेंटेज बदल रहा है तो 0.57% से आज डाउन है दोस्तों, लेकिन एक बड़ा नंबर नहीं है। अगर एक वीक का आप रिटर्न देखोगे तो market जो है इस फ-, ये फंड जो है सो बहुत ज़्यादा इससे गिरा हुआ गिरा था, ठीक है। तो यहाँ पे गिरा था दोस्तों, यहाँ पे भी गिरा था बहुत ज़्यादा, उसके कंपेयर में अगर आज देखोगे तो बहुत कम गिरा है। तो अगर मुझे lumpsum investment आज करना भी है तो मान लीजिए दस हज़ार इन्वेस्ट करने का है तो एक हज़ार या दो हज़ार मैं इन्वेस्ट करूँगा। तो इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से जो है चेक कर सकते हो आपके particular mutual fund का जो है market किस तरह से दोस्तों। तो सिंपल प्रोसेस है, मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे फंड का नाम देखना है, गूगल पे जाना है, आपको उसका इंडेक्स चेक करना है, फिर टिकर टेप पे जाना है दोस्तों। टिकर टेप पे आपको सर्च में चले जाना है और उसका इंडेक्स को सर्च कर लेना है, ठीक है। बस यहाँ पे आपके पास चार्ट आ जाएगा और यहाँ पे एक दिन, एक वीक, एक मंथ, एक साल, पाँच साल, मैक्स, SIP सबका returns आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों।
उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों, तभी आप इस वीडियो को अंत तक देख रहे हो। तो इस वीडियो को जरूर अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के बीच में शेयर कीजिए जो mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं, ताकि उनको भी ये वैल्यूएबल जानकारी मिल सके सही सोर्स से। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा दोस्तों, ऐसे ही और वीडियोस को देखने के लिए और mutual fund में इन्वेस्ट करने के लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कभी भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। धन्यवाद।